हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव की आहट के बीच कांग्रेस ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री और हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव के वरिष्ठ पर्यवेक्षक भूपेश बघेल ने Shimla में इस घोषणा पत्र को जारी किया, जिसमें पार्टी ने आम जनता से 10 गारंटी के साथ चुनावी ताल ठोक दी है। बघेल ने कहा कि अब प्रदेश में सेब की रेट तय करने का अधिकार बागवानों को ही मिलेगा, तो बिजली उपभोक्ताओं को तीन तीन यूनिट तक बिजली, 18 वर्ष से 60 साल तक की महिलाओं को 500 रुपए प्रति माह, 5 लाख युवाओं को रोजगार और ओल्ड पेंशन बहाल करने का वादा किया है। कांग्रेस ने सत्ता में लौटने पर 10 दिन में ये 10 गारंटी पूरी करने का वादा किया है। वहीं साथ ही पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में युवाओं के लिए 680 करोड़ का स्टार्टअप फंड, हर गांव में मुफ्त इलाज के लिए मोबाइल क्लिनिक, विधानसभा क्षेत्र में चार चार अंग्रेजी मीडियम स्कूल, गाय व भैंस पालकों से रोजाना 10 लीटर दूध खरीदने और दो रुपये प्रति किलो की दर से गोबर खरीद का भी वादा किया है। वहीं पार्टी ने इस घोषणा पत्र को मिनी घोषणा पत्र का नाम दिया है। पार्टी की ओर से घोषणा पत्र जारी करने के दौरान पार्टी पर्यवेक्षक सचिन पायलट व प्रताप सिंह बाजवा, प्रदेश प्रभारी राजीव शुक्ला, सह प्रभारी संजय दत्त, कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष प्रतिभा सिंह सहित पार्टी के कई वरिष्ठ नेता भी मौजूद रहे।